हर साल गणेश चतुर्थी पूरे भारत में बड़े उत्साह के साथ मनाई जाती है। ये ज्ञान और समृद्धि के देवता का सम्मान करता है। भक्तगण समृद्ध और बाधा मुक्त जीवन के लिए भगवान गणेश का आशीर्वाद लेने के लिए पूजा और भोग सहित विभिन्न अनुष्ठानों में शामिल होते हैं। ये त्योहार भगवान गणेश के जन्म का प्रतीक है, जिन्हें नई शुरुआत के देवता, बाधाओं को दूर करने वाले तथा बुद्धि और विवेक के देवता के रूप में जाना जाता है। गणेश चतुर्थी को विनायक चतुर्थी, विनायक चविथी या विनायक चतुर्थी के नाम से भी जाना जाता है। इस साल की गणेश चतुर्थी अनोखी है, क्योंकि इसे दो अलग-अलग दिनों पर मनाया जा सकता है। इस बात को लेकर कुछ भ्रम है कि ये 6 सितंबर को है या 7 सितंबर को, क्योंकि चतुर्थी तिथि 6 सितंबर से शुरू होती है और अगले दिन तक रहती है। हालांकि दृक पंचांग के अनुसार इस साल गणेश चतुर्थी शनिवार 7 सितंबर को मनाई जाएगी। गणेश चतुर्थी पूजा करने की योजना बनाने वालों के लिए 7 सितंबर को शुभ मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर तीन मिनट बजे से दोपहर एक बजकर चौंतीस मिनट बजे तक है। दृक पंचांग के अनुसार शहर विशेष पूजा समय इस प्रकार हैं। पुणे सुबह ग्यारह बजकर अठारह मिनट बजे से दोपहर एक बजकर सैतालीस मिनट बजे तक। मुंबई सुबह ग्यारह बजकर बाईस मिनट बजे से दोपहर एक बजकर इक्यावन मिनट बजे तक। नई दिल्ली सुबह ग्यारह बजकर तीन मिनट बजे से दोपहर एक बजकर चौंतीस मिनट बजे तक। गुड़गांव सुबह ग्यारह बजकर चार मिनट बजे से दोपहर एक बजकर पैंतीस मिनट बजे तक। नोएडा सुबह ग्यारह बजकर तीन मिनट बजे से दोपहर एक बजकर तैंतीस मिनट बजे तक। चेन्नई सुबह दस बजकर तिरपन मिनट बजे से दोपहर एक बजकर इक्कीस मिनट बजे तक। जयपुर सुबह ग्यारह बजकर नौ मिनट बजे से दोपहर एक बजकर चालीस मिनट बजे तक। हैदराबाद सुबह ग्यारह बजे बजे से दोपहर एक बजकर अट्ठाईस मिनट बजे तक। चंडीगढ़ सुबह ग्यारह बजकर पाँच मिनट बजे से दोपहर एक बजकर छत्तीस मिनट बजे तक। कोलकाता सुबह दस बजकर बीस मिनट बजे से दोपहर बारह बजकर उनचास मिनट बजे तक। बेंगलुरु सुबह ग्यारह बजकर चार मिनट बजे से दोपहर एक बजकर इकतीस मिनट बजे तक। अहमदाबाद सुबह ग्यारह बजकर तेईस मिनट बजे से दोपहर एक बजकर बावन मिनट बजे तक। चतुर्थी तिथि 6 सितंबर को दोपहर तीन बजकर एक मिनट बजे शुरू होगी और 7 सितंबर को शाम पाँच बजकर सैंतीस मिनट बजे समाप्त होगी, जिससे भक्तों को अपने अनुष्ठान करने के लिए पर्याप्त समय मिलेगा। घर पर गणेश चतुर्थी पूजा की तैयारी। चूंकि यह त्योहार 10 दिनों तक चलता है, इसलिए गणेश चतुर्थी की तैयारी पहले से ही शुरू हो जाती है। घर पर एक सुचारू और सफल उत्सव सुनिश्चित करने के लिए यहाँ कुछ कदम दिए गए हैं। अपने घर को साफ करें। अपने घर को अच्छी तरह से साफ करके शुरुआत करें। भगवान गणेश की मूर्ति लाने या कोई भी अनुष्ठान करने से पहले शुद्ध।
और स्वच्छ वातावरण बनाने के लिए ये कदम बहुत जरूरी है। सही स्थान चुनें। भगवान गणेश की मूर्ति को अपने घर के उत्तर पूर्व दिशा ईशान कोण में रखें। यह स्थान शुभ माना जाता है और माना जाता है कि इससे सकारात्मकता और समृद्धि आती है। मूर्ति स्थापित करने से पहले उस क्षेत्र को गंगा जल से शुद्ध करें। मूर्ति स्थापित करें। मूर्ति को लकड़ी की चौकी या मेज जैसे ऊंचे मंच पर रखना चाहिए। मंच साफ होना चाहिए और पीले कपड़े से ढका होना चाहिए, जिसे पवित्र माना जाता है। क्षेत्र को सजाएं। मूर्तियों के आसपास के क्षेत्र को दीवारों पर स्वास्तिक एवं स्टिकर, प्रवेश द्वार पर रंगोली डिजाइन, फूलों की सजावट और तोरण, दरवाजे की सजावट जैसी सजावट से सजाएं। ये चीजें उत्सव की भावना में योगदान देती हैं और दिव्य के लिए स्वागत करने वाला माहौल बनाती हैं। गणेश चतुर्थी पूजा सामग्री, आवश्यक वस्तुएं चेकलिस्ट। गणेश पूजा करने के लिए कुछ खास सामग्रियों की आवश्यकता होती है। नीचे उन आवश्यक वस्तुओं की सूची दी गई है जिनकी आपको पूजा के लिए आवश्यकता होगी। चौकी, मंच, मूर्ति रखने के लिए एक साफ और सजाया हुआ मंच, पीला और लाल कपड़ा, मंच को ढकने और मूर्ति के चारों ओर लपेटने के लिए पवित्र कपड़ा, भगवान गणेश की मूर्ति, पूजा का केंद्रीय स्वरूप, सुपारी और पान के पत्ते प्रसाद और अनुष्ठानों में उपयोग किए जाते हैं। लड्डू और मोदक, पारंपरिक मिठाइयाँ, विशेषकर मोदक, जो भगवान गणेश का पसंदीदा माना जाता है। दूर्वा घास, भगवान गणेश को अर्पित किया जाने वाला एक महत्वपूर्ण प्रसाद। नारियल और मौसमी फल पूजा के दौरान देवता को अर्पित किए जाते हैं। अगरबत्ती और दीपक पवित्र वातावरण बनाने के लिए। माचिस, सिंदूर और फूल विभिन्न अनुष्ठानों के लिए आवश्यक। कलश, पवित्र बर्तन, ये प्रचुरता का प्रतीक है और अनुष्ठानों में प्रयोग किया जाता है। माला और फूल मूर्ति और पूजा क्षेत्र को सजाने के लिए। आईलाइनर, कपूर, हल्दी अनुष्ठान और मूर्ति की सजावट के लिए उपयोग किया जाता है। गणेश विसर्जन 2024 कोलन उत्सव के अंत का प्रतीक। 10 दिवसीय गणेश चतुर्थी उत्सव का समापन 17 सितंबर 2024 को गणेश विसर्जन के साथ होगा। भक्त भगवान गणेश की मूर्तियों को जल में विसर्जित करके उन्हें विदाई देते हैं, जो जन्म, जीवन और मृत्यु के चक्र का प्रतीक है। गणेश विसर्जन का समय इस प्रकार है। सुबह का मुहूर्त सुबह नौ बजकर ग्यारह मिनट बजे से दोपहर एक बजकर सैतालीस मिनट बजे तक। दोपहर का मुहूर्त दोपहर तीन बजकर उन्नीस मिनट बजे से शाम चार बजकर इक्यावन मिनट बजे तक। शाम का मुहूर्त शाम सात बजकर इक्यावन मिनट बजे से रात नौ बजकर उन्नीस मिनट बजे तक। रात्रि का मुहूर्त रात दस बजकर सैतालीस मिनट बजे से सुबह तीन बजकर बारह मिनट बजे तक। 18 सितंबर चतुर्दशी तिथि 16 सितंबर को दोपहर तीन बजकर दस मिनट बजे शुरू होगी और 17 सितंबर को सुबह ग्यारह बजकर चवालीस मिनट बजे समाप्त होगी, जो भक्तों को विसर्जन अनुष्ठान करने के लिए सबसे अच्छे समय के बारे में बताती है।
गणेश चतुर्थी 2024 कोलन भगवान गणेश को भोग प्रसाद। गणेश चतुर्थी पर भक्त भगवान गणेश को कई तरह के भोग लगाते हैं, जिनमें मोदक सबसे ज्यादा पसंद किया जाता है। अन्य लोकप्रिय प्रसादों में लड्डू, पूरन पोली, खीर और सुपारी शामिल हैं। ये चीजें भक्ति भाव से बनाई जाती हैं और माना जाता है कि भगवान गणेश को ये बहुत पसंद है, जिन्हें अक्सर अपने हाथ में मोदक पकड़े हुए दिखाया जाता है। इन अनुष्ठानों और समय का पालन करके देश भर के भक्त गणेश चतुर्थी को भक्ति भाव से मना सकते हैं। भगवान गणेश से समृद्धि और अपने जीवन में बाधाओं को दूर करने का आशीर्वाद मांग।